घर में आज सभी को पालक की सिंपल दाल खानी थी, तो मैं जब टीवी देख रही थी तो फ्री टाइम में मैंने पालक को छांट के धो के काट लिया था। पालक की सिंपल दाल मेरे बच्चों की फेवरेट दाल है और वो इसे बहुत शौक से खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चौथाई कप तुअर की दाल लिया है, जिसे हम अरहर की दाल बोलते हैं। वज़न से ये डेढ़ सौ ग्राम दाल है। परफेक्ट नाप से जब आप इस दाल को बनाएंगे तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो दाल को आप क्या करें कि दो तीन पानी अच्छे से धो के साफ़ कर लें। दाल को धोने के बाद यहाँ पे मैंने कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। चाहे तो आप इसे चने की दाल में भी बना सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक मीडियम आकार के टमाटर को रफली काट के डाल देंगे। सिंपल तरीके से इस दाल को बना के देखिएगा, बहुत लाजवाब दाल बनती है और इसे बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और ना ही मेहनत, और बहुत ही सिंपल तरीके से बनी जो ये दाल है बहुत लाजवाब बनती है। और इसी के साथ चार से पाँच मैंने लहसुन की कलियों को छील लिया है। उसके बाद मैंने रफली काट के डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे कटी हुई पालक डाल रही हूँ। आधा किलो पालक लिया था मैंने और पालक को काटते समय पालक का जो मोटा वाला डंडी वाला हिस्सा होता है उसे काट के मैंने हटा दिया था। पालक में भी अपना काफ़ी सारा पानी होता है, तो यहाँ पे मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। अगर हम बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे तो सीटी लगते समय कुकर में से पानी बाहर निकलने लगेगा, तो ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में हम इसमें पानी ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार इसमें आप नमक डाल दें। मैंने यहाँ पे दो छोटे चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें या हल्दी आप अपनी आवश्यकता अनुसार डाल दें। इससे ज़्यादा आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं डालना है। कुकर का ढक्कन लगा दें और इसे गैस पे चढ़ा दें पकने के लिए। तो यहाँ पे मैंने गैस ऑन कर लिया है। अब ये मत बोलिएगा कि मैंने यहाँ पे गैस नहीं ऑन किया है। एक्चुअली लाइट के रिफ्लेक्शन की वजह से आपको गैस ऑन नहीं दिख रहा है। गैस का आंच मैंने मीडियम से लो के बीच में रखा है। उसके बाद मैंने इसमें तीन से चार सीटी लगने के लिए छोड़ दिया है। इस पालक की दाल के साथ मैंने एक तीखी चटपटी धनिया और आम के अचार की चटनी बनाया है। मतलब ये चटनी हमारे घर में सभी को लगभग पसंद है और ये जो चटनी है ना इतनी लाजवाब बनती है कि मतलब पूछिए मत। मतलब जब आप इसे बनाएंगे ना तो आप मुझे खुद कमेंट करके बताएंगे कि सच में ये बहुत तीखी चटपटी चटनी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा धनिया काट लिया है और इसी के साथ मैं काटूंगी इसमें एक मीडियम आकार का टमाटर। टमाटर को मैंने पहले ही धो के रख लिया था। भाई चटनी है तो चटनी का मज़ा तभी आएगा जब वो थोड़ा सा तीखा हो। तो यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्ची को रफली तोड़ के डाल दिया है। चटनी में लहसुन का फ्लेवर मुझे बहुत पसंद है, तो मैंने यहाँ पे तीन लहसुन की कलियाँ डाला है। चटनी के स्वाद को बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैंने दो घर के बने हुए आम का अचार लिया है और अचार के अंदर जो गुठली होती है उसे मैंने चाकू से हटा दिया है। उसके बाद मैंने चटनी में बिना पानी डाले इसे पीस लिया है, क्योंकि टमाटर में भी अपना पानी होता है तो पीसते समय बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं होती है। उसी के पानी के साथ ये बहुत ही अच्छे से पीस जाता है।
तो यहाँ पे मैंने चटनी को पीस लिया है। अब मैं यहाँ पे डालूँगी स्वाद के अनुसार नमक। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है सरसों का तेल। हमारे गांव में जब इस चटनी को बनाया जाता है ना तो स्पेशली सरसों के कच्चे तेल का ही इस्तेमाल किया जाता है और बिल्कुल भी सरसों के तेल का स्मेल नहीं आता है, कच्चापन का कोई टेस्ट नहीं आता है, बल्कि चटनी का जो स्वाद है वो काफ़ी बढ़ जाता है। और चटनी को बनाने के बाद थोड़ा सा मैंने टेस्ट करके देखा था, मतलब इतनी झन्नाटेदार चटनी बन के तैयार हुई है ना कि मज़ा ही आ गया था इसे टेस्ट करके। और बातों ही बातों में पालक की दाल भी इधर हमारी बन के तैयार हो गई है। तो गैस बंद कर दिया मैंने और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। और घर में सब्जी खाने का आज किसी को मन नहीं था तो मैंने सोचा कि बैगन फ्राई बना लेती हूँ। तो इधर मैंने बैगन काट लिया और पैन पे थोड़ा सा तेल डाल के इसे अच्छे से फ्राई कर लिया। थोड़ा सा फ्राई करते समय मैंने इस पर नमक डाल दिया था। बहुत सिंपल तरीके से ये बैगन फ्राई बन के तैयार हो जाता है और स्वाद बहुत लाजवाब आता है। तो ये हमारा बैगन फ्राई बन के तैयार हो गया है और इधर कुकर का प्रेशर भी निकल गया है। तो कुकर का ढक्कन खोल के मैंने दाल को एक बार अच्छे से चला लिया, क्योंकि दाल यहाँ पे हमारी अच्छे से गल गई है। तो इसे मैंने दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया और इसके लिए अब तैयार करने जा रही हूँ एक तड़का। तड़का पैन हर किसी के पास नहीं होता है, तो मैंने आज कलछी में ही तड़का लगाया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे मैंने तेल डाला है, चाहे तो आप घी का भी तड़का लगा सकते हैं। दो से तीन बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ यहाँ पे मैंने डाल दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा और थोड़ा सा सरसों के दाने। सरसों जीरा जब अच्छे से चटक गया, उसके बाद मैंने यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्ची को तोड़ के डाला है, क्योंकि बच्चे ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते ना, इसलिए एक मिर्ची का इस्तेमाल किया है। सूखी मिर्ची से दाल का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। और इस गर्मा गर्म तड़के को दाल में डाल के मैंने थोड़ी देर के लिए ढक दिया था। पालक दाल का आनंद तभी आता है जब इसके साथ हो गर्मा गर्म चावल। तो मैंने यहाँ पे छोटे दाने वाले जो बासमती चावल होते हैं ना, उसे बनाया है। तो चावल को मैंने पहले अच्छे से धो लिया, उसके बाद मैंने उसे कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया और पानी डाल के इसे मीडियम आंच पे एक सीटी लगने के लिए छोड़ दिया है। और बच्चों की स्पेशली डिमांड थी कि उन्हें इसके साथ पापड़ खाना है और उन्हें ये शेप वाले जो पापड़ होते हैं ना बहुत पसंद है, हार्ट शेप, सर्कल शेप। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से पापड़ भी तल लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने आज पूरा खाना बना के तैयार कर लिया है। दोपहर के लंच में मैंने स्पेशली आज palak ki dal chawal, बैगन फ्राई, चटनी और पापड़ बनाया था। तो सैटरडे या फिर संडे को जब घर में सभी लोग हों और आप कुछ सोच रहे हैं कि टेस्टी क्या बनाया जाए, तो ऐसे में इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन है मुझे कि आपको बहुत पसंद आएगी। और मेरे दोनों बच्चे स्कूल से आने के बाद सबसे पहले मुझसे यही पूछते हैं कि मम्मी आज आपने खाने में क्या बनाया है। जैसे ही उन्हें पता चला कि घर में पालक की दाल और चावल बन रहा है, तो वो मुझे तब से परेशान कर रहे हैं कि मुझे बस जल्दी से खाना दे दीजिए, मेरे पेट में कुत्ते हाथी बिल्ली सब दौड़ रहे हैं। तो मैं चलती हूँ इस थाली का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ। रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में, तब तक के लिए बाय बाय।